Electromagnetic waves की students introduction देखते हैं, इसकी propagation और जो इसकी generation है वो हम next lecture में discuss करेंगे detail के साथ, यहाँ पर हम just इसका introduction देखेंगे, electromagnetic waves क्या है, देखें जैसे के इसके आप topic को देख रहे हैं, electromagnetic, यह इसमें actually आप देख रहे हैं, दो vectors जो हैं, electric field vector और magnetic field vector, तो ऐसे waves जो के बगएर vacuum के travel करते हैं और इसमें यह दोनों vectors एक दूसरे के साथ linked होते हैं, यानि उसमें electric field भी होता है, magnetic field भी होता है, ऐसे waves को, ऐसे disturbance को हम कहते हैं, electromagnetic waves, जिससरा कि हमने 9th level पर या metric level भी पर पढ़ा था, कि basically अगर हम according to medium waves को divide कर ले, categories में, तो हमारे पास आते हैं, mechanical waves, यानि यह वो category, उस category की हम बात कर रहे हैं, कि जिसमें हम देखते हैं कि कौन से waves medium के बगएर travel कर सकते हैं, कौन से without medium, so, इसमें आते हैं, mechanical waves, और second number पर आते हैं, यानि यह इसकी main category है, second number पर आते हैं, electromagnetic waves, जो के उपर हम लिख चुके हैं, shortly इसको हम कहेंगे EM waves, electromagnetic waves, so, यहां पर हम बात करेंगे, electromagnetic waves की, actually जिससरा कि हमने बात की कि, इसमें electric और magnetic fields होते हैं, so, electric और magnetic fields किस तरह होते हैं, किस तरह एक दूसरे के साथ linked होते हैं, यह, first of all, हम यहां पर इसकी जो figure हैं, वो दिखाते हैं, किस तरह हम इन दोनों को link कर सकते हैं, या इनकी जो traveling होती है, वो किस तरह होती है, किस तरह यह move करते हैं, यहां पर हम दिखाते हैं figure इसकी यह देखें यह electromagnetic waves की जो हमारे पास simple एक figure है किस तरह वो travel करते हैं वो हम दिखाते हैं यहां पर अब देखें जिस तरह के हमने alternating current या alternating voltage का graph पढ़ा था अपने देखा था कि suppose हम एक sign waves से अगर उसको show कर लें यह देखे एक alternating voltage आप consider कर लेए इसमें हमने देखा था इस तरह के wave में कि जो इसकी magnitude है वो ú American पिर यह स्थाथ ओसकी ओ certificates कि पिर मेंगनिट्टुड़ इसका इसकी तुरख़ होती है फिर डीक्रीज होना ही, इस वो एदरे इस चफिर किस्था 1., पिर डीक्रीज होना शोती है यह दुनरी क्वेड्रेकशन पिर गिडिक्रीज होना शोरू होजाती है। हम कहते हैं कि इससे एक wave बनता है उनका, so बिल्कुल इसी तरह electromagnetic waves का figure हमने दिखाय हुआ है, आप देख रहे हैं कि इसमें electric field B है, जो red से show हो रहा है, that is electric field और जो blue से हम show कर रहे हैं, this is magnetic field vector, देखें, यह magnetic field vector है, इसको मैं B से denote करता हूँ, और यह हमारे पास electric field vector, इसको मैं E से denote करता हूँ, आप देख रहे हैं कि अगर मैं first electric field vector को देखूँ, तो देखें उसकी value है वह हिस्ता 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 हिस् तो इस तरह जो red one है अब देख रहे हैं कि वो एक खास time period के बाद एक खास time के बाद अपना direction भी reverse करता है और उस तरह इसका magnitude जो है वो alternatively change होता रहता है बिल्कुल इसी तरह जो magnetic field vector है वो आप देखें इसके लिए वो perpendicular है electric field vector को वो क्या है perpendicular यानि अगर आप देखें यह suppose y axis है electric field vector so जो magnetic field vector है वो z axis पर हम ले रहे हैं z axis पर देखें वो बिल्कुल उसके साथ 90 degrees का angle बना रहा है so दोनों जो है दूसरी के पर perpendicular है और उसमें जो variation है वो बिल्कुल उसी तरह आ रहा है देखें इसका जो wave है वो बिल्कुल यू बन रहा है उसी तरह का wave बन रहा है लेकिन just उसकी जो direction है जो इसकी vibratory direction है जिस direction में vibrate कर रहा है वो इसके लिए perpendicular है so दोनों की variation है वो एक दूसरी पर depend करता है जिस तरह के हमने history में पढ़ा था history of electromagnetic induction के अगर suppose आप एक charge को move करते हैं charge को move करते है यानि electric field जो है वो क्या करता है moving charges वो generate करते है magnetic field को यहाँ पर हम just उनको symbol से show कर रहे हैं लेकिन actually उनकी changes की वाज़ासे होते हैं जब आप एक field को change करते हैं vary करते हैं so next field को produce करते हैं इसी तरह जब आप magnetic field को change करते हैं उसका flux change करते हैं so वो in result आपको देता है electric field तो बिलकुल आप देख रहे हैं कि एक field vary करता है तो उसके बाद दूसरा आठा है दूसरा field vary करते है तो इसके बाद पर electric आप पिर एक दूसरे पर वो depend कर रहे हैं यानि यह जो दौनो फील्ड है यह एक दूसरे के साथ linked हैं एक दूसरे की वज़ासे ही यह produce होते हैं और जब यह produce होते हैं तो यह Space में spread हो जाते हैं यह तो हमने एक की direction शो की होई कियम अछे हैं लेकिन निफ्रिण डरीक्षिं। में spread हो जाते हैं और इनकी जो speed है यह एक absolute speed के साथ spread होते हैं जब हम सी value देखते हैं वेक्जियूम में और इसकी जो value है वो हम speed of light से लेते हैं, जो कहे है 3 into 10 raise to power 8 meters per second, 3 into 10 raise to power 8 meters per second, यह इनकी speed है, यानि actually अगर हम देखें, जो light है वो भी actually part है, electromagnetic waves का, इनकी जो speed है, वो सब की सेम होती है, लेकिन just, जो difference है, मुख्तलिफ waves में, वो किन quantities में होता है, frequency में और wavelength में, frequency, frequency को हम एक और term से भी denote करते हैं, जिसको हम new कहते हैं, new इस तरह, यानि F से भी इसको denote कर सकते हैं, new से भी कर सकते हैं, so, जो speed है इनकी, सब electromagnetic waves की, वो constant होती है vacuum में, या अगर हम air में ले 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 तो approximately उतनी ही होती है, air में, या vacuum में इनकी speed constant है, जो कि ये है 3 into 10 rest per 8 meters per second, लेकिन जो wavelength और frequency है, वो पिर सारे waves के different है, यानि, में ये electromagnetic waves है, जो कि without medium भी travel कर सकते हैं, mechanical waves को हम पर हम consider नहीं करते हैं, चुंकि वो medium dependent है, हम जस्ट यहां पर electromagnetic waves की बात कर रहे हैं, जो कि without medium travel कर सकते हैं, so actually जो difference होता है, अगर आप देखे, suppose radio waves, जिस तरह के हम बढ़ते हैं, कि वो भी electromagnetic waves है, radio waves, इसी तरह आप देखे, जो microwave है हमारे पास, suppose microwave इसी तरह आप देखते हैं, जो मारे पास है, gamma rays, gamma rays, etc. तो ये सारे spectrum पर भी हमने बात की ती, electromagnetic spectrum पर, spectrum का मतलब actually ये है कि हम उनको एक खास quantity के लिहाद से arrange करते हैं, बिल्कुल इसी तरह कि suppose आप कुछ students को ले ले, consider कर ले, suppose ये height है for example, एक student की ये height है, ये height हम उसको यू यहाँ पर रख लेते हैं, दूसरा student से, student उसका height इससे तोड़ा से ज्यादा है, उसको हम यू अरेंज करते हैं, यहाँ पर तीसरा उससे भी उसका height ज्यादा है, so हम according to height देगे, इसको एक खास order में रखते हैं, so ये हमारे पास क्या आजाएगा, एक arrangement आजाएगी, spectrum बन जाएगी, तो बिल्कुल इसी तरह, electromagnetic waves के भी हम इनको रखते हैं, according to spectrum, और हमने देखा कि ये actually, एक दूसरे पर depend करते हैं, electric field vector और magnetic field vector, जब change होते हैं, तो दूसरे magnetic electric को, और electric magnetic को produce करते हैं, जिसको हमने electromagnetic induction में बढ़ाता, और इनकी जो speed है, वो constant है, लेकिन जो difference है, वो सिर्फ किसमे हैं, wavelength में, wavelength में और frequency में, यानि हर एक जो अगर आप radio wave ले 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 ले, या microwave ले ले ले, या game arrays ले ले, इनकी जो wavelength है, वो सब एक दूसरे से different होगी, जो इनकी frequency है, वो एक दूसरे से different होगी, लेकिन अगर आप इनकी speed देके, वेक्यूम में एयर में तो सब constant है, जो कि इसके equal है, और अगर आप इसको किसी और material में move करते हैं, तो पिर इसकी speed reduce हो जाती है, जो वेक्यूम में है, या एयर में वो इसकी highest speed है, जो कि यह है, हमने इसकी value दिये है, और यहां पर इसकी wavelength है, हम किस तरह define करते हैं, देखें, अब यहां पर एक, suppose हमारे पास crest यह बन रहा है, एक crest यह बन रहा है, यहां पर electric field का, एक यहां पर crest बन रहा है, magnetic field का, पर electric field का, तो जो wavelength है, वो define हम करते हैं, simply दो crest, consecutive crests या consecutive troughs के दरमियां, जो distance है, displacement, इसको हम लेते हैं, लेकिन यहां पर आप देख रहे हैं, कि यहां पर जो wavelength है, वो हम यहां दो consecutive electric field, vectors के दरमियां, यानि जो electric field के crests हैं, या पर दो consecutive magnetic field के crests के दरमियां, यानि आप यूं, magnetic field के crests के दरमियां यह ले सकते हैं, यह भी wavelength है, और अगर आप electric field के दो crests के दरमियान या दो troughs के दरमियान इन वह भी wavelength है और इस तरह आप देख रहे हैं कि दोनों एक दूसरे के लिए भी perpendicular है और जिस direction में ये move कर रहे हैं उस direction को भी perpendicular है तो इसलिए मारे पास कौन से waves हैं? Transverse waves